जिस झारखंड में आदिवासी और पहाड़ी के नाम पर राजनीति की जाती है और आदिवासी और पहाड़ी क्षेत्रों में विकास करने का दावा किया जाता है, उस आदिवासी और पहाड़ी गांव की कहानी क्या है यह आप तस्वीरों में देख सकते हैं। इस वक्त हम राजा भीठा में मौजूद हैं और राजा भीठा बस्ती तक जाने के लिए सड़क नहीं है। ये सड़क की बदहाल स्थिति आप देख लीजिए कि अभी बरसात नहीं हुई है गोड्डा ज़िले में और इसके बाद अगर ये स्थिति है गांव की तो आप सोचिए कि जब बरसात हो जाती है तो इस गांव वालों को कितनी परेशानी होती हुई होगी, कितनी तकलीफ़ों से ये गांव वाले जो है मुख्य सड़क तक जाते होंगे। गांव वालों से जब हमने बात की तो गांव वालों ने बताया कि जब इन गांव में किन्हीं का तबीयत खराब हो जाता है, कोई गर्भवती महिला होती है तो उन्हें प्रसव कराने के लिए ले जाने के लिए काफ़ी जद्दोजहद करनी पड़ती है, काफ़ी मुश्किलें होती हैं। साथ ही विकास की दूसरी तस्वीर ये है कि ये सिर्फ एक घर की तस्वीर है, गाँव में करीब 100 घर हैं और पूरे घर की तस्वीर यह है कि इन्हें अब तक जो है पक्के पक्का मकान जो है इन्हें नहीं मिल पाया है। बारिश हो, आंधी हो, तूफान हो, जिस प्रकार से इस क्षेत्र में हवा चलती है कि कभी भी कोई दुर्घटना हो सकती है, इनका छत उड़ सकता है, लेकिन इन्हें पक्का का घर जो है वो नहीं दिया गया है। हमारे साथ यहाँ पर एक ग्रामीण है, हम आपको इनसे बात कराते हैं कि क्या कुछ कारण है जो कि अब तक इनके गाँव में विकास नहीं आ पाया है, विकास मीन्स सड़क नहीं आ पाया है, घर इन लोगों को पक्के का नहीं मिल पाया। क्या नाम हुआ भैया?
बाबू माल तो सर।
कौन सा गाँव है ये?
राजा बेटा बस्ती है।
अच्छा, तो क्या हो मतलब कि सड़क कैसे आते हैं आप लोग?
आते हैं बहुत मुश्किल से तकलीफ़ से आते हैं सर।
हुँ?
बहुत दिक्कत होती है।
कभी किसी जनप्रतिनिधि को, कभी आ, मतलब कि कोई साहब आते हैं गांव तो उन लोगों को बोलते नहीं है?
नहीं सर बोलते हैं लेकिन सुनता नहीं है।
सुनता नहीं है?
नहीं।
कब से इस तरह रह रहे हैं आप लोग?
बहुत दिन हो गया सर चार पाँच साल से इस तरह हो रहा है।
अच्छा, तो बरसात के दिन में फिर ज़्यादा दिक्कत होता होगा?
हाँ दिक्कत होता है बहुत दिक्कत होता है सर।
हाँ? अच्छा, गर्भवती महिला जो होती हैं वो प्रसव के लिए कैसे जाती हैं?
जी। वो सर खटिया उटिया में उठा के ले जाना पड़ता है हॉस्पिटल।
खटिया दे, दे आ, आज़ादी का देश जो है पचहत्तर वर्ष मना रहा है, पचहत्तर आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है पचहत्तरवें साल में, और इसकी स्थिति आप देख सकते हैं कि पचहत्तरवें साल में भी अब भी झारखंड के कई गांव ऐसे हैं जहां पर खटिया में उठाकर मरीजों को अस्पताल तक ले जाया जाता है।
जी।
आप अस्पताल में तमाम सुविधा दे देते हैं, लेकिन अस्पताल से अस्पताल तक पहुंचने के लिए जो सड़कें हैं वो भी अब तक वो नहीं है। और ये घर है, आप देख सकते हैं कि, कि आप हर हर घर तिरंगा के लिए जो है मुहिम चला रहे हैं, लेकिन यहाँ पर घर ही नहीं है। तो आप ये अंदाज़ा लगाइए कि जब आप घर ही नहीं दे पाए हैं अपनी जनता को तो ये तिरंगा कहाँ पर लटकाएंगे? आप इस पूरे घर में एक भी जगह में बता दीजिए जहाँ पर कि, कि आपका तिरंगा जो अभी मुहिम चल रहा है हर घर तिरंगा का, वो कैसे आपका सफल होगा। बाकी यहाँ पर एक महिला है, हम आपको इनसे बात कराते हैं कि इन्हें क्या कुछ तकलीफ होती है। बताइए बताइए, कोई दिक्कत नहीं है। क्या नाम हुआ?
मरांगी पड़नी।
तहा- तकलीफ होती है?
हाँ तकलीफ़ है।
किस चीज़ का तकलीफ होती है?
गार की दूर को।
घर का तकलीफ होती है।
हाँ।
अच्छा, बारिश के दिन में कैसे रहते हैं? चूता नहीं है?
चूता है।
चूता है तो फिर रहते कैसे हैं?
रहते हैं किसी से।
ऐसे? और सड़क कैसा है, मतलब कि कभी बना नहीं?
हाँ। नहीं बना नहीं।
पक्की सड़क नहीं बना?
नहीं बना।
कभी कोई आते हैं गांव आपके जनप्रतिनिधि, कोई साहब कुछ देखने के लिए, कुछ अ, कोई योजना का निरीक्षण करने के लिए कभी आते हैं?
नहीं आता।
कभी नहीं आते हैं।
नहीं।
मतलब ये तो हो गया कि अछूता कर दिया आप लोग का गांव को सरकार।
हाँ।
हाँ, तो ये वो ये राजा भीटा गांव का है और इस गांव की तकलीफ आप देख लीजिए कि अब तक यहाँ पर विकास नहीं पहुंच पाया है। हम आपको आगे की गांव ले चलेंगे, हर एक गांव से वो तकलीफ दिखाएंगे। अगर आपके भी आसपास में, आपके भी अ, कहीं अ, संज्ञान में वैसा गांव है तो आप हमें ज़रूर बताएं, उस जगह पर हम जाएंगे और उस गांव की खबरों को दिखाएंगे।